लो गाइज, वेलकम बैक तो मा यूटूब चानल, रिश्मुनी, तो आज हम लेकर आचुके हमारा 6 वीडियो, इस स्वाट सिन स्टेट वाली सीरिज में, जो की बनने जा रहा है ऐसी स्टेट के उपर, जिसे लैंड आप दी फाई रिवर्स के नाम से भी जाना जाता है, तो ह हमारी जो इंडियन स्टेट है पंजाब, तो इसी का जो निकनेम है, तो वो है लैंड आप दी फाई रिवर्स, तो अगर आपको रिवर्स पता है, तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताईए, तो बिना किसी डिले के आईए देखते है कि क्या है पंजाब की स्टेट म तो यह आपको अच्छी तारह से समझ जाएगा, तो आप देख सकते है कि पंजाब जो है तो आपना बॉंडरी जो है तो वो पाकिस्तान से भी शेयर करता है, तो पार्टीशन होने से पहले इंडिया और पाकिस्तान का पार्टीशन होने से पहले पंजाब जो स्टेट थी, वो काफी बड़ी हुआ करती थी बट जब पार्टी शुन हुआ तो आधा पंजाब पाकिस्तान में चला गया और आधा पंजाब फिर इंडिया में रह गया तो उसके बाद फिर 1966 में एक बार ओल डिविजन हुआ तो उसके बाद फिर जो हर्याना जो स्टेट था तो का जोग्राफिकल लोकेशन आगे देखते हैं पंजाब का यह है डिस्टिक मैप तो अगर आपको डिस्टिक के बारे में जानना है पंजाब में अगर आप पंजाब से बिलॉंग करते हैं और अगर आपको देखना है कि पंजाब में कौनसी डिस्टिक कहां पर है और कितने पंजाब में 23 डिस्टिक्स है तो अगर आपको देखना है थोड़े अच्छी तरीके से तो मजजाब का डिस्टिक मैप आप यह स्लाइड में देख सकते हैं यह वीडियो पॉच्छ कर सकते हैं और अगर आप मतलब डिस्टिक मैप के बारे में आपको कोई पूछेगा नहीं अगर आप को थोड़ी जानकारी चाहिए पंजाब के बारे में तो आप यह पंजाब का डिस्टिक मैप जो है तो वह आपकी काम में आ सकता है आगे बात करते हैं स्टेट सिंबल्स के बारे में बात करेंगे पंजाब की तो यह साथ साथ सिंबल्स है पंजाब के तो यह जो इंफॉरमेशन है तो यह इंफॉरमेशन मैंने विकिपीडिया से ही निका ली तो वहाँ पे जितने सिंबल दिये थे तो उतने ही मैंने यहां पे लगाए है तो अगर स्टेट एंबलम के बारे हम बात करेंगे तो पंजाब स्टेक्ट को खुद तो वह होता है कि truth always prevails, मतलब truth की हमेशा जीती होती है, then state animal के अगर बारे में बात करेंगे, तो वह है black buck, जिसका अगर scientific name के बारे में अगर देखेंगे, तो वह है antelope cervic capra, तो यह black buck का scientific name, black buck की जो picture है, तो यहाँ पे मैंने लगाईए, आप देख सकते है, then state animal के बारे, state aquatic animal क की बारे में बात करेंगे, तो वह है indus river dolphin, अगर इसका scientific name अगर हम देखेंगे, तो वह है भुलन, तो इसका भी picture में लगाया हुआ है, जो की state aquatic animal है, पंजाब का, then अगर state bird की बारे में बात करेंगे, तो state bird है, बाज, जिसका जो scientific name है, तो वह है acepitter gentilis, तो यह state bird है, बाज जिसे marraite में गरूड भी कहा जाता है, अगर तो six में देखेंगे, तो state flower, अगर state flower के बारे में बात करेंगे, तो वह है gladiolus, तो इसका जो scientific name है, तो वह है gladiolus grandiflorus, तो यह था state flower, और अगर state Toby के बारे में बात करेंगे, तो जो शिसम का पेड होता है, जिसका अगर scientific name के यह बारे हम स्वाठ करेंतों तो हूँ भाए तो है डाल विर हिया सिस्सर्ट को यह ते कुछ मुद्ध हाफ श 않은 संबन से पंझाब के तो अगर है किसे एक्जाम के निए और कुस्ट मुझा तो नेकर करें तो यह आपको ध्यान होने चाहिए तो अगर आप मतलब इसे अपने नोट में इनकोर्पोरेट करना चाहते हैं तो यह विडियो पॉट्स करके इनके जो नेम्स है तो यह आप मतलब नोट में अपने लिख सकते हैं तो यह थे कुछ state symbols of Punjab अगर facts to remember के बारे में बात करेंगे जो कि हमारे next slide होती है तो पहले बात करेंगे formation D कौन सा है पंजाब का तो वह है first of November 1966 तो अगर बात करेंगे तो पंजाब की जो state थी तो 1947 से ही बन चुकी थी बट आज का जो present पंजाब state है तो वह 1966 में बना था तो इसलिए मतलब अगर आप ध्यान रखें कि अगर formation day अगर आपको पुछा जाता है कही पे तो वह first November 1966 है देन अगर capital के बारे में बात करेंगे तो पंजाब का capital चंदीगडे और largest city के अगर बारे में बात करेंगे तो largest city जो है तो वह लुद्याना largest city है पंजब की और अग अग्वंतमान तो पंजाब का खाली में election हुआ है तो जो आम आदमी party से जो मतलब candidate थे भग्वंतमान तो यह अभी नए जो CM है तो वह बनने जा रहे तो इन्हें आप incumbent CM पंजाब भी कह सकते देन गवर्नर पंजाब के बारे में बात करेंगे तो वह बनवारिलाल पुरोही देन नेक्स्ट है Chief Justice of High Court of Punjab तो अगर आपको Chief Justice कहा पर कहीं पर पूछा जाता है पंजाब High Court का तो वह है Honorable Mr. Justice रवी शंकर जा देन अगर number of districts के बारे में बात करेंगे तो अभी हमने next to पिछले slide में ही बात की है कि जो number of districts है तो वह 23 है देन number of तालूकास के बारे में बात क ही है ठीक है तो वह है 00 gay बात करेंगे तो लुक्तसक अजिचेश के बारे में बात करेंगे र आपको जन्रापाम अथा फ्योप्रकि पासिट्स में हो तो यह थी हम क्वें में थान rotor तो लिए थान में रखे तो जैसे कि हम मतलब हमारा जो पैटन रहता हो फॉलो करते तो वही इस बार भी फॉलो करेंगे तो जो फॉस्ट पॉइंट है तो है फॉस्ट नोन डॉकुमेंटेशन आप दे वर्ड पंजाब इस इन दो राइटिंग्स आप इबन बतुता इन दो फॉस्ट पॉइंट है तो वह है कि जो पंजाब का जो मतलब फ्रस नोन डॉकुमेंटेशन था जो यह वर्ड है पंजाब तो यह जो अगर कहा पे पहली बार दिखाई गया था तो जो इबन बतुता थे तो उनकी जो राइटिंग्स थी, मतलब इन बतुता एक वर्ड है तो इनके जो डॉकुमेंटेशन में है तो फर्स्ट मतलब पहली दफा इनके डॉकुमेंटेशन में पाया गया था जो कि इबन बतुता हमारे इंडिया में 14th century में विजिट करने आया थे तो अगर पंजाब का अगर लिटरल मिनिंग देखे तो पंच का मतलब होता ह है 5 और आपका मतलब होता है अंतलब Learn advice मालें तो मतलब दो अपकर होता है कि जो जो दो theно step बीच में जो लैंडेवी उसे दौप खा जाता है और जो पाच जो रिवर्स के बीच में जो लैंड होती है तो उसे पंजाब खा जाता है तो ऐसे पंजाब का मतलब जो नेम है तो वो ओरिजिनेट हुआ है जो कि मतलब आप बोल सकते कि जो ग्रेट अगबर मुगल एंपरर थे तो उनके जो आटो बायोग्राफिया आप कह सकते है जो कि मतलब अबुल फजल ने लिखे है जिनका मतलब एन्यक बरी तो इसके तीन होलियूम से तो जो फर्स्ट होलियूम है तो उसमें पंजाब का जिकर आता है तो उसमें देखेंगे तो पंजाब का जो डिस्क्रिप्शन वहां पे लिखा हुआ है तो वो है कि ऐसी अबुलियूम है तो अगर थर्ड पॉइंट के बारे में बात करेंगे तो आपको पता है तो वो जो पार्ट था तो वो पंजाब से भी मतलब लिंक करता था तो इसलिए बोला है कि जो एंशेंट सिवलाइजेशन हो चुकी है जो कि जिससे हम इंडेस वैलिजेशन के नाम स हरता था तो तो जो मितलब पंजाब की जो लान्ड है तो इसे एथनी को रिलिजेशनर इवर सिंटी अभी मिली हुए मतलब यहां पर अलग-अलग मतलब मplay निरीजेन के पीपल है मतलब मुस्लिम बी न स्क्राइब के तो से आप को दिकेंगे हिंदु भी दिखेंगे सीक मुविंटी आपको दिखेंगी और यहां पर यहां से बहुत लाएम बताया था कि मतलब आ जो पार्टिशन हुआ था इंडिया और पाकिस्तान का 1947 में तो उसी की टाइम पे जो पंजाब स्टेक थी तो फॉर्म हो चुकी थी बट वो पंजाब अधियान को लेके इन्क्लुड थी तो इसले मतलब 1947 में आप पंजाब जो बड़ी तो जैसे कि मैंने आपको बताया है कि पाकिस्तान में भी एक पंजाब प्रोविंस है तो जो पाकिस्तान का जो पंजाब प्रोविंस है तो वहाँ पे जो मुस्लिम कम्यूनिटी है तो वह मेजरिटी में है और जो इस्टन पार्ट था जो कि इंडिया से बिलॉंग करता है तो तो वहाँ प ही जो पंजाबी या फिर कम्यूनिटी थी तो वह पे लारजिल नमबर थी तो वह पे जो इστरन पाठ था तो उसे इंडिया का पंजाब कहते हैं और जो बखी जो मुसलिम कम्यूनिटी वाला जो पंजाब है तो वह अभी पाकिस्तान में लाएग करता है, then in 1950 two separate states were created first was Punjab and the second was the Patiyala and East Punjab states union जिसे पेपसू भी कहा जाता है तो 1950 मतलब 1947 के बाद जो तीन साल होए तो तीन साल में दो अलग separate state बनाए गई थी तो एक था पंजाब और दुसरा था दी पटियाला and East Punjab states union तो जिसका अगर short form देगे हम तो वो था पेपसू तो इन्हें आप ध्यान में रखेंगी पेपसूग अगर long form या फिर full form जिसे कह सकते कि अगर पूछने को आता है कहीं पर या फिर आपको कोई पूछता है तो आप इसे थोड़ा ध्यान में रखें जो कि history of Punjab में आता है तो यह थी कुछ history of Punjab अगर पंजाब से बिलॉंग करते हैं और आपको अगर पंजाब की history नहीं पता है तो प्लीज इसे आप थोड़ा ध्यान में रखें अगर आप नोड्स बनाना चाहते हैं तो नोड्स भी आप बना सकते हैं तो यह थी history पंजाब तो अभी जोग्राफी आप पंजाब की बारे में बात करेंगे तो फर्स्ट पॉइंट है पंजाब इस टेट इन नदर इंडिया forming part of the larger Punjab region of the Indian subcontinent इस state is bordered by the Indian state of Himachal Pradesh to the north and northeast, Haryana to the south and southeast and Rajasthan to the southwest by the Indian Union territories of Chandigarh to the east and Jammu and Kashmir to the north तो पंजाब के अगर geographical location देखे तो हमने पहले ही दिखा हुआ है कि जो पंजाब जो state है तो यह north west side में आते हैं इंडिया के तो अगर बाकी इंडियन states की बारे में बात करेंगे जो की बारे में बात करता है पंजाब के साथ तो अगर जो हिमाचल प्रदेश के बारे में बा अगर southwest की बारे में बात करेंगे तो इंडिया की सबसे बड़ी state by area तो राजिस्तान के साथ अपना पांड़ी शेर करता है और अगर यूनियन टेरिटरिस के बारे में बात करेंगे तो चंदीगड जो है तो इसके साइट से पंजाब पंजाब अपना पांड़ी स्क्वेर वुच इस फाइब और इंडिया स्टोल जेग्रफिकल एरिया तो अगर एरिया के बारे में बात करेंगे पंजा स्टेट की तो वह है 50,362 किलो मेटर स्क्वेर और मतलब जो की इंडिया का जो टोटल जेग्रफिकल एरिया है इस ती उसका 1.53 पर्सिन ऑकूपाय करत पंजाब is the 16th largest Indian state by population तो अगर population के रैंकिंग में देखे तो पंजाब 16th नंबर पे लाए करता है जिसका population है 27 million थर्ड पॉइंट देखेंगे पंजाबी written in गुरुमुकी script is the most widely spoken and the official language of the state तो अगर official language के बारे में बात करेंगे पंजाब के तो वह है पंजाबी तो पंजाबी यह जो लैंग्वेज यह जो मतलब लैंग्वेज है official language of state पंजाब तो एक गुरुमुकी script में लिखी जाती है त तो अगर आपको कोई question पूछे कि पंजाबी है तो वह कौन सी script में लिखी जाती है तो आपको पता होना चाहिए कि वह गुरुमुकी script है then economy के अगर बारे में बात करेंगे तो the economy of Punjab is the 15th largest state economy in India with Rs.5.29 trillion in gross domestic product and per capita GDP of Rs.151,367 ranking 17 amongst Indian state तो अगर economy के अगर बात करेंगे 15th largest economy है हमारे इंडियन स्तेट्स में से तो अगर अनमार्स में देखेंगे एक रूपी शा को 9 trillion और अगर दोल्र और अगर per capita GDP के अगर बारे में बात करेंगे तो वह है रूपीज 1,51,367 और अगर US dollars के बारे में बात करेंगे तो वह है 2000 US dollars जो की 17th नंबर के ranking पे आती है देन अगर literacy rate के बारे में बात करेंगे पंजाब की तो वह calculated है 76.68% मतलब 76.68% जो population है पंजाब की तो वह लिटरेट है देना human development index के बारे में बात करेंगे तो वह है 0.74 और अगर six ratio के बारे में बात करेंगे तो 886 females per thousand males next point ना कर देखेंगे तो important rivers of पंजाब तो पंजाब का जो लेटरल मीनिंग है तो यह मैंने आपको पहले बताया हुआ है और आपको मैंने पूछा था कि जो 5 rivers है तो वह कौन सी है तो मैं ही आपको बता देता हूँ कि जो वह 5 rivers है तो वह है सतलज, बीस, रावी, चेन आप एंड जेलम तो इससे आप जरूर याद रखे और अगर important mountains, important peaks के बारे में बात करेंगे पंजाब की तो नंगा परबत है तो नंगा परबत is the highest peak of पंजाब तो अगर आपको question आता है GKE की papers में कि मतलब highest peak कौन सा है पंजाब का तो वह है नंगा परबत और other peaks से कर देख कि वह है नंगा परबत तो यह थी geography of पंजाब आगे देखते हैं अगर major dams इन पंजाब के बारे में बात करेंगे तो first में है थेईन जिसे रंजित सागर ड्याम के नाम से भी जाना जाता है तो it is an urban dam built on the Ravi river purpose of purpose of dam is irrigation and hydroelectric power supply तो जो रंजित सागर ड्याम है जिसे थेईन के ना ना हुआ एक ड्याम है तो वह जो है तो रावी रिवर के ऊपर बनाए हुआ है और अगर इसका हम purpose देखे ड्याम का ड्याम को बनाने का तो वह है basically irrigation और दुसरा है hydroelectric power supply तो इससे मतलब जो electricity है तो वह भी generate की जाती है देन थाना ड्याम के बारे में पढ़ेंगे थाना ड्या तो यह भी multipurpose project है तो यह भी multipurpose project है तो यह जो जो सिस्वान ड्याम है तो यह भी multipurpose रिवर वैली प्रोजेक्ट है और अगर एक इस रिवर के ऊपर बनाया हुआ है इस अगर आपको question आता है तो आप मतलब थोड़ा आपको easily click हो जाएगा कि यह जो project है तो यह सिस्वान काड रिवर के ऊपर ही बना हुआ है और जो कि रूपर सीटी जो है पंजाब की तो उसी के आसपास located है तो इन पर्च डैम के बारे में बात करेंगे तो इडिस अन अधन डैम built on पर्च खाड रिवर serving multipurpose like irrigation and flood control डैम is located near the रूपर सीटी तो एक होड डैम है जो कि रूपर सीटी के आसपास ही located है तो वह है पर्च डैम तो यह भी एक अधन डैम है जो कि पर्च खाड नाम की रिवर के उपर ही बना हुआ है और यह भी मतलब multipurpose सहो करता है जैसे की irrigation रहा और flood का control रहा तो पर्च डैम एक multipurpose project है देन फिप नमबर पे है चोहाल डैम तो इस डैम हास हो है तो चोहाल नाम का जो विलेज है तो उसी के आसपास मतलब लाए करता है तो अगर इसका मतलब function देखे तो यह irrigation facility के काम में आता है जो की 900 हेक्टर की इरिया में आपना जो पानी है तो वह प्रोइड करता है तो यह थी कुछ मेजर डैम सीन पंजाब आगे देखते है अगर फेस्टिवल सब पंजाब की बारे में बात करेंगे तो फर्स में है मैने यहाँ पे मतलब लगा है लोहरी जिसके मतलब आगे लिखा हुआ है winter harvest festival जिसकी picture मैंने यहाँ पे लगाई है तो यह फर्स पिक्चर है तो यह लोहरी फेस्टिवल की ही है तो लोहरी जो लोहुरी नाम के फेस्टिवल को पंजाब के people हैं, इस चाइम पे जो people रहते हैं, तो जो sun रहता है, then fire रहता है, उसको उनको वार्शिप करते हैं, और उनको thanks स्प्रिंग्स बोलते कि उनका जो हार्वेस्टिंग रहा तो वह अच्छा हुआ उनके लिए मतलब आगे पूरे साल फाइदे के लिए रहेगा तो इस टाइम पे वह जो रहते पीपल तो वह सन और फायर को थैंक्स बोलते हैं देन बैसा के बारे में अगर बारे में बात करें तो बैसा कि एक स्प्रिंग में आने वाला हारवेस्ट फेस्टिवल से जो कि सीग पीपल और हिंदू पीपल के लिए कॉमन है तो यह एप्रिल मैने में 13 और 14 के आसपास इसे मनाया जाता है तो इसे जो सीग कम्यूनिटी सीग पीपल है तो उनके लिए एक नया साल के तौर तौर से भी इसे मनाया जाता है तो और एक और इंपोर्टन्स है बैसा की का कि जो गुरु गोबिन सिंग जी थे तो इनों ने 1699 में खालसा पंद की स्थापना की थी तो उसी के कममेरेशन में भी जो बैसा की जो फेस्टिवल है तो इसे मनाया जाता है देन थर्ड पे होला मोहला तो होला मोहला के अगर बारे में बात करेंगे तो यह जो सेकंड पिक्चर यहाँ पर मैंने लगाई है तो यह होला मोहला की है तो होला मोहला के बारे में बात करेंगे तो जो सिग कम्यूनिटी है तो उनके मतलब उनके बीच में ब्रदर हूड फ्रैटर निटी और ज इनों ने ही इस हुला मुहला नाम के फिस्टिवल को स्टार्ट किया था तो एक अलग इंपॉर्टन्स है पंजाब के फिस्टिवल का देना करवा चोथ के बारे में बात करेंगे तो आई होप की करवा चोथ का नाम आपने सुना होगा तो जो कपल रहते तो उन में जो बॉंड रहता है तो उसे डेपिक करने के लिए जो एक जो फेस्टिवल है जो वाइफ के द्वारा हस्बंड के लिए मनाया जाता है तो करवा चौत भी एक वन आप दी इंपोर्टन फेस्टिवल अफ पंजाब जिसे आप कह सकते हैं देन बसंद पंचमी के अगर बारे में ब में बसंद पंचमी है तो यह पीपल पंजाबी पीपल के द्वारा मनाई जाती है तिन उसके बात फीरति यां की बारे मैं बात करेंगे तो तियान जो रहता है तो एक मतल भा इस करने के लिए colorful dresses पहनती है colorful उनका colorful उनके customs उनका जो culture रहता है तो वह culture हमें शोगरती एकस्प्रेस करती है कियान फेस्टिल के द्वारा तो यह भी काफी important है तो इन्हें आप इसाद ध्यान में रखे कि यह specially women के द्वारा ही मतलब मनाया जाता है तो यह चापर पमेला के बारे अगर बारे में बात करेंगे तो यह कल् advertisers located यह क्रेंद के नियुक्री। तो मतलब इस चहपड मेली के द्वारा अगर आपको पंजाप का कल्चर जानना है तो чувств मेला में आप जा सकते तो आपको मतलब जो पूरा ब्यूटी को आपको मेला जो है तो मतलब सैप जादा स्थे तो साइबजादास के कमेमिरेशन में, उन्के होमेज, में इस जोर मेला को पंजाबी सीग कम्युनेटीड के मैं इसे बड़े धूमदाम से मनाति है देनगर 9th नमबर पे टिका आप मतलब आगे देखेंगे कि celebrating sibling hood तो जो भाईदूज है जिसे इंडिया में भाईदूज के नाम से जाना जाता है तो वो पंजाब में टिका नाम से जानी जाती है जो की दिवाल के बाद मनाई जाती है भाईदूज तो ये भी जो टिका जो फेस्टिवल है तो ये भी मतलब दिवाल के बाद ही मनाई जाते है जो फोर्थ नमबर फोर्थ की जो फोर्थ जो पिक्चर है तो ये टिका जो फेस्टिवल है तो उसी के है और ये जो थर्ड पिक्चर आप देख रही है तो ये तिया फेस्टिवल की तो आप देख सकते कि तिया फेस्टिवल में आपको सिर्फ वहाँ पे विमेन देखेंगी colorful dresses फैनी होई गुरु पूरब के बारे में बात करेंगे तो जिसे आप गुरु नानक जैनिती के नाम से जानते है तो वो पंजाब में गुरु पूरब के नाम से जाने जाती है तो ये बोल सकते कि most important festival जिसे कहा जाता है गुरु पूरब को तो गुरु पूरब भी एक मतलब आप बोल सकते कि most important festival है पंजाब का तो इसे आप ध्यान में रखे क्योंकि अगर किसी एक्जाम में इन में से कोई भी festival आता है और आपको पूछा जाता है कि मतलब कौन सी स्टेट है ये कौन सी स्टेट से बिलॉंग करता है तो आपको मतलब पता होना चाहिए तो ये थे कुछ दस festivals आप पंजाब आगे जाते है और स्टेट के बारे में बात करेंगे तो भांगडा जो है तो भांगडा हार्विस्टिंग के टाइम पे लोग मतलब पसंद करते है तो आप देख सकते कि जो फर्स पिक्चर है तो ये भांगडा के यह आपको वीमेन भी दिखेंगे देन में भी दिखेंगे तो ये मतलब अलग उनका जो मतलब कल्चरल ट्रेस है कल्चरल कोस्ट्यूम है तो वह पहन के डांस प्फॉर्म कर रहे तो भांगडा एक बहुत ही जादा इनरजेटिक डांस फॉर्म है जो की पंजाब से आता है देन गिद्धा की अग अगर देख सकते तो ये जो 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 शाधिया होती है तो शादियों में जो हैपिनेस रहती है वैसे आपको पता है कि पंजाबी पीपल बहुत ही जादा है तो जुमर के टाइम पे लोग इस डांस फॉर्म के द्वारा उनका जो हैपिनेस है तो वो एक्सप्रेस करते हैं तो तो इसका भी एक आप बोल सकते है कि historical importance है then cultural importance है sick people के लिए then अगर मालावी के बारे में बात करेंगे तो मालावी मालवा रिजन जो आता है पंजाब में तो वहाँ से जो people belong करते तो मालावी एक dance form है तो उनके द्वारा मनाया जाता है देना पाच नंबर फिप नंबर पे सामी तो सामी यह जो dance form है तो पंजाब में जो tribal community है तो वह इसे मतलब इसे धूम दाम से मतलब music के द्वारा dance form के द्वारा इस सामी dance को perform किया जाता है तो यह जो थर्ड पिक्चर है तो यह डंकारा की ही पिक्चर है जहापर आप देख सकते कि दो मतलब बोल सकते कि दो मेन है तो उनके हाथ में एक शिल्ड है और एक स्वार्ड है तो वह जो वैलोर दिखाते है उनकरेज दिखाते है उसके साथ dance perform किया जाता है बड़ी-बड dance form है music के साथ dance form के साथ अलग-अलग और उनका जो रीच कल्चर है तो वह इस अधहमाल के द्वारा दिखाया जाता है देना गटका के अगर बारे में बात करेंगे तो गटका एक martial art का dance form है जो की जो sick people है पंजाब के और अधर जो मतलब related ethnic groups है जैसे कि हिंदो कोवंस हुए तो वह इसे गटका को dance को perform करते है देन अगर जागो के बारे में बात करेंगे तो जागो का अगर आप lateral meaning देखेंगे तो जागो का मतलब होता है wake up तो जैसे कि मतलब नाम है तो इसी के मतलब जो wedding celebrations रहते जो पंजाबी people रहते तो उनके जो wedding celebrations रहते तो उसके टाइम पे जो जो मतलब girls रहते है तो एक जागोन डांस फर्म जो perform करती है शादी के पहले जो धिन होता है या फिर आप बोल सकते कि रात में इस डांस को perform के जाता है तो यह बी काफी आप बोल सकते की cultural importance रखता है historical importance रखता है यह जो dance फो में जागो तो इसे अब धान में रखेंगे और महारश्रों में फुगडी के नाम से जाना जाता है जहांपन see two women जो उनके hands है तो एंड्स लॉक करके जो मतलब ट्वर करते हैं प्याप्धी मतलब गोल-गोल-गोल घूमती है तो जो dance form perform कर चाता है तो उसे किलिक है तो यह कुछ dance forms of Punjab तो इसने आप थोड़ा ध्यान में रखे और अगर फेमस डीशेस के बारे में बात करेंगे जो कि हमारा फेवरेट पाल्ट होता है हमारे वीडियो का तो उसे अब हम डिसकस करेंगे तो फर्स्ट है बटर चिकन तो जब फर्स्ट पिक्चर है तो यहां पे मैंने इसके बाद फिर थोड़ा चिकन है तो चिकन में बनाया है बटर में डालके जो कि मतलब औरेंज कलर क्लर में आपको दिखाई दे रहा है तो बटर चिकन काफी लोगों में फेमस है आप मतलब समझ सकते हैं कि जो पंजाबी पीपल है तो उनके कल्चर में जो नॉन्वेज ह है तो बटर चिकन काफी फेमस दीश है पंजाब की देना छोले भटूरी के बारे में बात करेंगे तो आपको छोले भटूरी डीश कैसी होती है आपको पाता है कि भटूरे मतलब जो बड़ी बड़ी पूरी जो बनाए जाती है तो उन्हें भटूरे कहते है और छोले जैसे कि मूली के पराठ्य हुए हालो के पराठ्य हुए है यह बहूं काफ़ी फेमस है पंजाबी पीत में दाल मक्षणी हेंगे घर बाड़ हैं यहाँ पर यहाँ देख सकते कि डाल को मतलब एक अलग फॉर्म के साथ बनाया हुआ है तो मतलब डाल में अलग-अलग डाल का जो मिक्चर रहेगा तो उसके साथ जो डीश प्रिपेर की जाती है तो उसे डाल मकनी कहते है तो इसे लोग मतलब जो बटर रोटी रहेगी पाल को इसमें जीनजर के साथ जो बना जाता है अलग-बना जाता है जीनजर के साथ पिंनी अगर बार हैं बात करेंगे तो पिन्नी आपको थर्ड नंबर पे एक डिश दिखेगी जो की पेड़ी की तरह दिखाई दे रही है तो आप मतलब आप पिक्चर से समझ गए होंगे कि पिन्नी एक स्वीट डिश है जिसे पंजाबी पीपल डेजर्ट में देना पसंद करते हैं तो पिन्नी भी यह काफी फेमस डिश फेमस स्वीट डिश जिसे आप कह सकते हैं पंजाब की कुलचा के अगर बारें बात करेंगे तो कुलचा आप बोल सकते की एक बड़ासा पराटे की तरह ही रिखता है कि कुलचा बटा थोड़ा अलग होता है तो कुल्चा काफी लोगों में फेमस है खाने के लिए देन पालक पनीर के अगर बारे हम बात करेंगे तो पालक पनीर आप सभी को पता है कि क्या रहता है कि पनीर जो कि पालक की एक प्यूरी बनाए जाती है मतलब अलग-अलग spices में पका के उसमें जो पनीर डाला जाता है उसके बाद जो फिर डिश प्रिपेर की जाती है तो उसे पालक पनीर कहता है तो यह जो फोर्थ पिक्चर है तो यह चिकन टिक्का है जिसमें जो चिकन है तो उसके small-small pieces किये हुए है उसके बाद फिर एक रोड लिया हुआ है छोटा सा उसमें उसको मतलब अशाब kenyak Eliyish w then tourist destinations के बारे में बात करेंगे पंजाब में तो first है Amritsar तो Amritsar एक आप बोल सकते कि pilgrimage है हिंदू people भी वहाँ पे जाते हैं then Sikh people के लिए तो मतलब holiest place आप जिससे कह सकते है Amritsar को क्योंकि यहाँ पे जो मतलब हर्मंदिर साइब जट जो temple है तो वहाँ पे पॉर्टनस भी है Amritsar का तो एक का मतलब tourist destination point है दें चंदिगड के बारे में बात करेंगे तो चंदिगड पंजाब की capital है और पूरा जो administration चलता है पंजाब का तो वो चंदिगड से ही चलता है और चंदिगड वन आप दी greeniest city आप जिसे बोल सकते इंडिया की तो अगर चंदिगड में आप जाएंगे तो आपको दीखेगा की काफी green है then garbage free है roads काफी clean है then वहाँ पे मतलब आपको दीखेगा की legislative assembly वहाँ पे located है तो चंदिगड भी आपके लिए मतलब as a city अगर आप देखने जाएंगे तो काफी आपके लिए मतलब काफी eye soothing एक experience हो सकता है then ludhyana के अगर बारे में बात करेंगे तो ludhyana जो है तो एक मतलब पंजाब की सबसे बड़ी city है तो ludhyana जो मतलब cotton से जो चीज़े बनाए जाती है जो sweater बनाए जाता है तो उसी के लिए काफी famous है और ludhyana के जो local brands है तो वो भी मतलब काफी famous है बाकी people के लिए मतलब अगर इंडिया से कोई भी अगर जाता है तो ludhyana में जाना काफी पसंद करेगा तो अगर आप कभी पंजाब में जा रहे है तो ludhyana अपने जो list पे है तो उसमें काफी बिल्कुल include करें जालंदर के अगर बारे में बात करेंगे तो जालंदर में जालंदर sports के लिए काफी famous है तो sports मतलब जालंदर से जो कुछ भी मतलब sports equipments बनते है तो वो olympic games में हो आया commonwealth games Asian games तो वहाँ पे जो मतलब use होता है जो equipments यूज होते है sports के तो जालंदर sports academy में बनते है तो जालंदर का एक sports के perspective से अगर देखे तो काफी बड़ा काफी ज्यादा importance है देना मोहाली के अगर बारे में बात करेंगे तो मोहाली मोहाली में cricket stadium है मोहाली cricket stadium जहाँ पे 2011 में जो इंडिया वसे पाकिस्तान का मैच हुआ था तो मोहाली में हुआ था तो इंडिया में इंडिया उसमें जीता जीता था 2011 में और तो मोहाली आज बोल सकते कि जो sports lover cricket lover है तो उनके लिए काफी मतलब famous point है तो वहां पे लोग बड़े मतलब numbers में वहां पे matches देखने के लिए आते है तो पटियाला के अगर बारे में बात करेंगे तो पटियाला में पटियाला अगर आपको शॉपिंग का बहुत ज्यादा शौक है तो पटियाला आपके लिए मतलब अच्छा point बन सकता है तो वहां पे जो धोबी बाजार है तो काफी famous market है तो उसे मतलब shoppers के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी प्लेस है देन भटिंडा के अगर बारे में बात करेंगे तो भटिंडा भी shoppers के लिए बहुत ही बढ़िया प्लेस है तो वहां पे आप मतलब भटिंडा आज टूरिस दिस्टिंशन आप देख सकते कि जो भटिंडा में काफी मतलब पगड़ी हुई या फिर परांडा वगरा हुआ तो उसे के लिए काफी famous है देन पठान कोट के अगर बारे में बात सकते हैं तो यहां पर लोकेड़ है तो पठान कोट का एक बोल सकते कि आप जो मिलिटरी इंपॉर्टन से तो हमारे इंडिया के इंडियन गवर्मेंट के लिए काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पठान कोड़ी है तो गुर्दासपूर के अगर बारे में बात करेंगे तो जो गुरुन आनक जी थे जो मतलब जिन्होंने जो एक सिक कम्युनिटि है तो उनके काफी बड़े अब बोल सक्ते हैं कि बड़े भगवान जैसे आप बोल सकते तो उनके जो लास देश थे तो वह इन्होंने यहां पे स्पेन किये थे तो इसके लिए इसका एक बारे में बात करेंगे तो कपुरतला फेमस टेंपस दिन मॉस्क्यूज रंदेन जो गुरुद्वारे है तो उसके लिए काफी फेमस है कपुरतला और कपुरतला में सैनिक स्कूल्स भी है तो कपुरतला भी एक मतलब आप इंपोर्टन टूरिस्ट देस्टिंशन पॉइंट बन जाता है पंजाब का तो अगर आपको अभी पंजाब में जा रहे हैं तो यह जो मतलब 10 प्लेसे से तो इनको आप अपनी लिस्ट में इंकॉर्परेट कर सकते आगर देखते हैं तो अगर जी आए टेक्स के बारे में बात करेंगे पंजाब की तो वह है फुलकारी तो फ काफी फेमस है जो बनता है यह ए थे तो उसे एट्परेट मिल चुका हुआ ऊपकर मेजर क्लप्रीट में बात करेंगे पंजाब की तो व middle artifacts aloud म the case यहा होता है तो बेली मेजर करप है पंजाब का जकर सब्सक्रापि अच्टाब टो बीज़ारशन करते हों तो यह जो मतलब कुछ मेजर क्रॉप से तो यह मैंने थोड़ी नई स्लाइड लगाई लगाई इस बार क्योंकि जी जादा कम थे पंजाब में तो मेजर क्रा और क्रॉप्स अपको समझ गए होंगे कि कौन-कौन से पंजाब में आगे देखते हैं अगर इंपोर्टन नैशनल पार्क सेंड वाइल लाप सेंचुरिस के बारे में बात करेंगे पंजाब के तो अनफॉर्जनेटली नैशनल पार्क नहीं है कोई भी पंजाब में बर्ट अगर वाइल लाप सेंचुरिस के बारे में बात करेंगे तो तेरा वाइल लाप सेंचुरिस है तो अगर तेरा की तो अगर देखेंगे तो फर्स्ट पे है अबोहर, उसके बाद फिर बेर एश्वान, बीर भत्सोन, बीर बुनेर हेरी, देन बीर दोसांच, बीर गुर्दियालपूरा, बीर महासवाला, बीर मोती बाग, उसके बाद हरीके लेग, जजजर बाचोली, नांगल, तखनी रेहाम लुद्पूर, कठल और कुषलियन, तो यह 13 wildlife centuries है, जो की पंजाब में located है, तो अगर मतलब बहुत ज़्यादा बार national parks और wildlife centuries पे question बनते है, तो आप जो पंजाब में 13 wildlife centuries आती है, तो इससे आप थोड़ा धहन में रखें, इससे आप पढ़े, और थोड़ा मतलब revise करने का, म आपको ज़्यादा देर तक इसे, मतलब यह आपके memory में store रहेगा, आगे देखते हैं, जैसे कि हम tiger और biosphere reserve लगाते हैं, तो unfortunately पंजाब में कोई भी tiger reserve नहीं है, और biosphere reserve भी नहीं है, तो इस slide को हम skip करेंगे, तो यह मैंने जान बुचके लगा है, ताकि आपको पता चले, अगर famous personality, इसके बारे में बात करेंगे पंजाब की, तो first पे है लाला लचपत्रा है, जो की freedom fighter थे, जिने पंजाब की इसली के नाम से भी जाना जाता है, तो इनके बारे में आपने history में बहुत बार पढ़ा होगा, then second पे है करांतिकारी भगत सिंग, तो इनका जो picture है, तो जो open hair के साथ जो बैटे है, बार मतलब इसके पलंग पे, तो ये है हमारे करांतिकारी भगत सिंग, तो आज है 23rd March, तो आज का जो day है, तो अमेरिटर्स डे के नाम से ही जाना जाता है, ताक क्योंकि इसी दिन पे जो हमारे करांतिकारी भगत सिंग है, सुकदेव जी है, रा उद्ध म richness के ऊपर एक मूवी आई थी, की कोशल की उद्धम का जो पुमघम नाम की, तो मतलब बढ़र जो जो पैदर नियवाय हुआ ह ए विकिक एक की पूछल ने, तो अगर आपको उद्धम सिंग जी के और में, जानना है, तो मैं आया भगत सजस करूंगा के का जो लब वर्स नहीं है हमारे पास की कुलदीप सिंग जी ने 1970 के इंडो पाक वार में क्या किया था तो ये भी एक फेमस वन आप दी फेमस पस्टनेरेटीज माने जाते हैं पंजाब के देन किरन बेदी जी के बारे में बात करेंगे तो हमारे इंडिया की फर्स्ट लेडी आईप मिलका सिंग जिने फ्लाइंग सिख नाम से भी जाना जाता है तो इनके ऊपर भी एक मुवी बनाया हुआ है जिसमें मतलब फरा नक्तर ने मिलका सिंग जी का रोल पोर्ट्रे किया है तो अगर आपको उनके बारे में जानना है तो आप मुवी ज़रूर देख सकते और एट नंबर पर यूरा सिंग तो इनका कॉंट्रिबिशन हम 2011 के वर्ल्ड कप में नहीं बूल सकते क्योंकि इनको मतलब कैंसर था तब यह मतलब खेल रहे थे हमारी इंडिया के लिए जो ग्राउन थे तो ग्राउन पर उल्टिया कर रहे थे तब भी खेल रहे थे तो इनका भी चलने कुछquency अनोन में चाई कर ओंसर स्वर्ल अगे अगर बात करेंगे तो है यूस को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स तो पंजाम में बस एक यूस को वर्ल्ड हेरिटी साइट है जो कि है श्री हरिमंदर अ श्रीमंधिर साहीब हम्रिष r climdao जिसे 2004 में में डिखलीयर कर दि तो इसे आप थोड़ा द्यान में रखें मतलब यह आपके लिए बहुत इसी बन जाएगा कि अगर अम्रिज सरकार का नाम आता है या फिर श्री हरीमंदर साहीब जी का नाम आता है तो आप जल्दी क्लिक कर लेंगे कि यह पाकी यह पंजाब से बिलॉंग करता है तो इसी के साथ हम हमारा पूरा जो डिसकेशन है पूरा जो पंजाब स्टेट का अनलिस से वो कंप्लेट करते और अगर आपको नेक्स स्टेट बता नहीं है कि कौन सी होनी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते और अगर आपको यह वीडियो पसन आया तो प्लीज ल